तो हेलो फ्रेंड्स लेकर आ गया हूं आप सभी के लिए और एक जब अटस्ती वीडियो हमारे चैनल स्वाभाई के जिंदल पे जिसमें आज हम अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं इस मोबाईल गिंबल की जो कि यह बहुत ही अच्छा गिंबल है जो कि एक नॉर्मल मोबाईल में कनेक्ट हो जाएगा और आपके मोबाईल फोन से एकडम प्रो शॉट्स ले पाएगा जो कि वीडियो में काम आते हैं गिंबल होता कि है फ्रेंड्स कई लोग आप रोगों में से सोच रहे होंगे तो गिंब वीडियो शॉट्स को एकडम ही परफेक्ट बनाते हैं और स्टीडी करते हैं स्टीडी मींस मतलब मुव्मेंट निशे होगा आपका हाथ अगर आप हाथ से मॉबाईल से शूट करते हैं तो आप देखेंगे वीडियो शूट करते से कई बर वह उपर नीचे हिल ला डूलना जो होता है मतलब वीडियो का बहुत ज्यादा फ्रेम पर दिखाई देता आपके लेकिन इससे आपका फ्रेम जो रहेगा वह एकडम एक ही जगह पर लेगा आपका शॉट्स और अगर आप उसको लेके चलेंगे भी तो आपका एकडम दिक्कत नहीं आने वाली है एकडम प्रेम पर चैनल पर नए आए तो अगर आप पुराने तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर और कमेंट करकर बताएं कि आपको ऐसे वीडियो कैसे लगते हैं तो अब करके देख लेते हैं इस प्रोट के अन्बॉक्सिंग यहां पर मैंने इसके टेप को काट लिया है और य प्रेंडिंग के साथ एक गिम्बल का बॉक्स इसको हम इसके अंदर से निकाल लिया है इसके ऊपर कुछ डॉक्यमेंटेशन्स एक हमारा बिल है इसे हम रखते हैं साइड पर और यहां पर साथ में दी गई है हमें six months की वारेंटी के साथ यह कार्ड क्योंकि Amazon renewed कह तो Amazon की तर जिसके ऊपर कई सारी चीज है मेंचेंड हैं सबसे पहले तो इसकी ब्रेंडिंग उसके 3-axis handle stabilization gimbal for smartphones नीचे लिखाओ मैग्जियूम पे लो 280 ग्राम 600 डिगरी का इसमें रोटेशन दिया हुआ है इसी का एक बनावा पिक्चर इधर कुछ बार्कोट दिये हुए इनके social handles के लिए YouTube हो हैं का original जो एप है Instagram का और Facebook का और यहां पर ऐसा ही कुछ-कुछ लिखा हुआ इन चाइन प्रोडक्ट है तो इसको खरीदने से पहले एक बर आप सोचने जो कि यह भी Chinese प्रोडक्ट है यहां से अगर हम इसे open करते हैं box चोड़ा से damaged है तो अब यह निकल चुका है यह निकल कर आता है हमारे सामने में हमारा gimbal सबसे पहले यहां पर देवा एक user manual टाइप से अलग-अलग languages में user manual तो यहां पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आप English language में मिल जाए का disclaimer दिया हुआ है फिर प्रोडक्ट का overview दिया हुआ है सबसे पहले आप gimbal का एक app है hohem gimbal उसको डाउनलोड करेंगे तो आप बहुत सारे इसमें effective uses देख पाएंगे यहां पर quick start guide है और भी कुछ-कुछ documentation दिया हुए है warranty card अलग से दिया हुआ था Amazon की तरफ से यह हमारे सामने बहुत ही प्यारा से gimbal इसे हम यहां से gimbal निकालने से पहले friends देख लेते हैं कि बॉक्स के अंदर हम को और क्या कि देखने को मिलता है सबसे पहले mini tripod यहां पर दिया हुआ है इसके use है हम अपने gimbal को mount कर पाएंगे तो एक यहां पर केबल दिया गया इसके जो कि एक micro USB केबल है USB A to you micro USB केबल इसके साथ में आ जाता है और यहां पर इसके साथ दियू हुई एक पाउच जिसका को खाना बिल्कुल भी नहीं है तो यह निकल कर आता है हमारे gimbal friends बहुत ही प्यारा से gimbal आप देख सकते हैं यहां पर प्रिस्टेंड जैसा ही एक phone की holder यहां पर माउंट दिया हूआ है तो इस phone holder आमाउंट से अपना phone भी आप इससे माउंट कर पाएंगे यहां पर कुछ और लेफ्ट साइट पे देखें तो इसके अंदर अपना निकल कर आता है एक USB टाइप पे जिससे कि आप इसको पावर बैंक के तरह यूज कर सकते हैं अपने फोन को चार्ज करने के लिए और यहां पर एक micro USB port जिससे कि आप अपने गिंबल को चार्ज कर सकते हैं यहां पर बैटरी लावर इंडिकेटर दिये हुआ है जो कि बहुत अच्छी बात है इसमें बैटरी रिमुवेबल नहीं है यहां पर बस एक ग्रिप दी हुए बहुत अच्छी सी नीचे अगर देख लेए फ्रेंड्स तो यहां पर एक ट्राइपड मांट करने के लिए हमको यह हमारा गिंबल हो चुका अपने पैरों पर खड़ा और यहां पर अगर हम देख लें तो फ्रेंड्स यह बहुत अच्छा दिख रहा है इसके अलावे इस गिंबल में को कई सरे मोटर्स देखना को मिल जाते हैं जैसे कि फर्स्ट मोटर इसका यहां पर दिया हुआ है सेक पाइस के पीछह भी यहां पर फ़न कनेक्ट कर लेंगे तो यह उपर नहीं चे करका कि आप इसे सैट कर सकते हैं अपने फोन के हिसाब से पीछह पीछे प्रेंडिंग दी गई है और इससे हम घुमा के अपने फोन को पोर्टर्ट मोट्स के लिए भी शिफ्ट कर सकते हैं त तो इसे आप कहीं मांंट करना चाहे तो कर सकते हैं नीचे वाले में कोई और ट्रीपड पर मांंट कर सकते हैं नहीं तो इसे आप ऐसे close करके आप इसे होड़ भी कर सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छा क्वालिटी आपनको मिल जाता है और अगर आप इसका न्यू प्रोड़क्ट लेंगे तो आएका 7000 के रेंज में तो उससाब से बहुत ही अच्छा सा प्रोड़क्ट है हमारे सामने इसको यूस कैसे करना है क्या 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 स्पेसिफिकेशन से और सारी क्वालिटी इसकी आपको यूस करके शॉट्स देना हम द स्टॉल करने कुछ एटिंग्स पांग एक उसको अलाव कर दें कैंसल कैंसल कनेक्ट डिवाइस ओके अभी यहां के कनेक्ट नहीं होगा एक्चुली मैं सबसे पहले हम अपना फोन जो कि गिंबल ओन नहीं हमारा तो फोन यहां पर हम अपना कनेक्ट कर देता है कि यहां पर हमें यह मेक्शूर करना है फ्रेंड्स कि हमारा फोन जो है वह एकदम स्टेबल कंडिशन में होना चाहिए ग्राउंड के एकदम पैरलल होना चाहिए हमारा फोन थोड़ा साम इसे और सेट कर देता है और फिर यहां से इसे लॉक कर देंगे तो यह अब हमारा फोन ब्राउन के पैरलल हो चुका है अब हम यहां से गिंबल को अपना स्टार्ट करेंगे तो यह अपने पोजिशन ले लेगा जब अग्येदे अपने पोजिशन ले चुका है अब हम इसे कैसे भी करें यह पूजिशन बहुत अच्छे से ले लिया तो एक बार हमें इसे वापस यहाँ पर रख देते अब यहां पर हम इसे gimbal को अपने start कर लेते हैं तो सबसे पहले हमने कड़ यह फोन को unlock हो अपने hohem gimbal app को start करेंगे इसको cancel करेंगे और यहां पर अपने आप प्रॉंप्ट आजाएगा आपके पास तो उसको आपको yes कर देना है तो connecting आजाएगा और अब यह आपका अपने start हो जाएगा तो इसे हम close up देते हैं यहां से आके तो आप यहां पर देख सकते हैं कितना stable यहां पर हमारा qualities आ रहा है इस वीडियो का आप उपर करें नीचे करें नहीं आपको sound आएगी और नहीं कुछ और साथ में अगर हम देख ले हैं तो इसको अगर तीन tap करेंगे हम कि इसमें कई सारा अगल लग मोड दिय वह हैं फर्स्ट मोड यहां पर जो मेंशन अब देख सकते हैं Πेटी एफ। लिखा हुआ है, entren mode पेन कमोड लिखा हुआ है, शेकर लिखा हुआ है, pf लिखा हुआ है, और pim लिखा हुआ है, चार मच दिया हुए है, सबसे पहले हैं सिंगल प्रेप्स कर लेते हैं, तो E car दे लिखा हो suf तो यह पैन फॉलो मोड पे डबल क्लिक करके देख लिए हैं अब यह पैन टिल्ट फॉलो पैन को फॉलो करेगा और टिल्ट को फॉलो करेगा ओके फ्रेंड्स अगर हम चार बार इस बटन को प्रेस कर लिते हैं चार अबर अपने धान फॉलो करेगा उपर जएंगे नीसे जाने प्रेसन फॉलो करेगा ऄर त्यर fairy ने उपर जाने में आएक तो यह प профन को फॉलो करेगा तो ठिगर बन तो एक तो प्रेस करने से अपने नॉर्म्मल पोजीशन ए Coleman सो भापी प्रेस करमें लिए Nem Gir === तो state position में आ चुका है, trigger protect प्रेस करके अगर आप movements लेते हैं तो बहुत ही fast moments लेगा, sports mode में आ जाता है, तो sports mode में बहुत ही fast moments लेता है, इस gimbal की अही कुछ specifications थी यह जो यहाँ पर इसमें joypad दिया हुआ आप देख पा रहे होंगे, तो joypad को करेंगे तो यह नीचे हो जाएगा, उपर करेंगे तो उपर हो जाएगा, left करेंगे तो left हो जाएगा, right left दोनों इसमें work कर रहा है, चारों तरफ आप देख सकते हैं, उपर नीचे करने से joypad बहुत ही smooth work कर रहा है, नहीं आपको कोई मोटर्स की आवाज आ रही होगी, तो इसकी बहुत ही अच्छी बात है कि मोटर्स की कोई भी आवाज ने देता है, अब यह जैसे पूरा gimbal अपना उपर नीचे हो चुका है डवल प्रेस किया trigger button वापस अपने stable position पर, तो trigger button का इसमें बहुत ही important role है, जो कि बहुत अच्छा है हमारे लिए, तो यह जो इसका पूरा features है, इस app के कई सारे features हैं, यहाँ पर आप back camera पर shift कर सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, और वापस हम front camera पर shift कर देंगे, साथ में यह तो यहाँ पर आपकी battery percentage दिखा देता है, फोन के upside में, आप देख सकते हैं, आपके phone की battery percentage यहाँ पर ऊपर में show कर देगा, नीचे हैं video के लिए कुछ options दिये हुआ है, उसका हम try कर देता है, तो यह बहुत सरे options यहाँ पर नीचे में दिये हुआ है, तो आप जब इस gimbal को buy कर इस app में अलग-अलग आप try कर सकते हैं, बहुत सरे options है, पैना रोमा का feature दिये हुआ है, यहाँ पर one click button दिये हुआ, जो mode button दिया हुआ, mode button के नीचे, red वाला, उससे आप अगर single press करेंगे, तो आपकी photo click हो जाएगी, और अगर आप इसे long press करेंगे, तो आपका gimbal बंद हो जा यहाँ पर, यह video start हो जुका है, तो यह बहुत अच्छी बात है, सारे controls आपको इस control panel से मिल जाएंगे, अगर आप इस app को use करते हैं तो, साथ में यहाँ पर अगर slide button को upside up करेंगे तो यह zoom हो जाएगा, downside करेंगे तो वापस zoom in हो जाएगा, और इसके controls का आप specify भी कर सकते हैं actually video mode पर है, तो video को हम वापस बंद कर देता है, पहले shooting को, तो यह video shooting इसके हो चुके stop, अब हम जाएंगे हम पर settings के button पर, और आपनको खूब साई settings मिल जाती है अपर देखने को, तो हम यह से यहाँ पर shift करके दिखा देते हैं आपको, यह रहा, camera settings, gimbal settings में आपको, control के buttons मिल ज करेंगे, जैसे अभी आप देखेंगे, तो यह उपर जाने में इतना time जो ले रहा है, उसे हम अगर full कर देंगे, अगर हम यह 3 buttons को यहाँ पर full कर देता है, तो इसके moments आप देखेगा, बहुत ही slow moments आप दे रहा है यहाँ पर, actually यह followed dead area जो speed होती है, उसका speed था, अब यहाँ पर अगर हम tilt और इसको आपकर full कर देंगे, तो आप इसकी speed देखेगा, बहुत ही fast speed, बहुत ही fast speed यहाँ पर दे रहा है, मोटर्स की कोई भी आवाज ने आ रही है, थोड़ी background sounds आपको आ रही होंगी, वो हमारे neighborhood की है, वापस हमें इसे stable कर देंगे, और restore का button देता है, जिसे कि आपकी settings का भी गड़ बढ़ा है ना, तो restore करने से वापस आपकी सारी settings नॉर्मल पर आ जाएंगे, तो इसका जो button से फिर आप यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं, हम बैग जाएंगे, तो यही था friends इस पूरे gimbal का review और setup, मुझे personally बहुत अच्छा रगा है gimbal, इसे हम काफी समय से use भी कर रहा हूं, और अब मैं इसका आपको perfect review भी दे सकता हूं, क्योंकि इसका about 9-10 days हो गया मेरे पास रहते को, और यह बहुत ही अच्छा gimbal, इसे हम वापस button off कर देते हैं, तो बहुत ही अच्छा gimbal, यह friends मेरे तरफ से, मैं आपको बताऊंगा, यह gimbal बहुत अच्छा, इसका run time भी बहुत इस रेंज के हिसाब से, और एक perfect gimbal आप चूज़ कर सकते हैं, तो यही एक gimbal होगा, हो है, ice kd mobile plus gimbal, mobiles के लिए, और इसका gopro के लिए भी आता है, और साथ में cameras के लिए भी आता है, तो सब चीजों के लिए आप इसे use कर सकते हैं, यही ता friends इस gimbal का review, तो चोले इस वीडियो को यही एंड करते हैं, साथ में अगर आप हमने चैनल पर नहीं हैं, तो फिर सो बोलूँगा कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अगर यहां तक आई गए तो, और इस वीडियो को लाइक कर दें, thank you friends